हाय एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि visarpi lata जो होता है वह क्या होता है। तो दोस्तों आज के इस एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों मैं हूं पप्पू गुरु और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल SCIENCE MAHAL। तो चलिए दोस्तों आज के इस मज़ेदार लेक्चर में हम क्या सीखने वाले हैं उसको हम जान लेते हैं। तो लिखकर हम बताते हैं कि आज हम क्या सीखने वाले हैं। तो आज हम सीखने वाले हैं visarpi lata जो होता है वह क्या होता है। visarpi lata, तो आज हम यह सीखने वाले हैं कि visarpi lata जो होता है यानी दोस्तों क्रीपर्स, यानी जो क्रीपर होता है दोस्तों, यह क्या होता है। तो दोस्तों सबसे पहले आप लोग को मैं बता देता हूं, उदाहरण के उदाहरण के जरिए हम आपको समझाने का प्रयास करते हैं। दोस्तों आपके सामने लौकी दिख रहा है, थोड़ी सी पेन की कलर चेंज कर रहा है। दोस्तों आप लौकी जानते हैं? जी हाँ, लौकी जानते होंगे। कद्दू जानते हैं दोस्तों? कद्दू, तरबूज, शकरकंदी आदि। दोस्तों ये सब क्या होती है, ये सब को आप देखे होंगे, लौकी, कद्दू, तरबूजा, या दोस्तों आप ये कह सकते हैं झींगी, गुंगरा इत्यादि दोस्तों आप सब देखे होंगे। तो दोस्तों वही तो है आपको visarpi lata. यानी दोस्तों visarpi lata का अगर परिभाषा लिखेंगे दोस्तों तो visarpi lata जो होता है दोस्तों, visarpi lata कहने का मतलब हो जाता है कि वैसे कुछ पौधे ऐसी होती हैं जो कि आपको बहुत कमज़ोर होती हैं। जी हाँ दोस्तों, कुछ पौधे ऐसे होते हैं कि वह बहुत कमज़ोर होते हैं और इतना कमज़ोर होते हैं दोस्तों कि वह जो सीधे खड़े नहीं हो सकते। तो वह सीधे खड़े नहीं हो सकते हैं तो दोस्तों वही तो हो गए आपको visarpi lata. यानी दोस्तों हम ये कह सकते हैं कि जो भूमि पर सीधे खड़े नहीं हो सकते हैं और वह भूमि पर फैल जाते हैं, तो दोस्तों वो हो गया आपको visarpi lata. क्लियर? अगर आप इसका अगर परिभाषा लिखना चाहते हैं तो हम लिखेंगे और आप लिख लीजिएगा। visarpi lata आपको आया या नहीं आया दोस्तों, बस इतना समझ लीजिए कि जो भूमि पर मतलब दम पर जाए, मतलब पसर जाए, मतलब इतना समझिए कि लेट जाए वह, तो समझ लीजिए कि वह जो है visarpi lata कहलाएगा। और दोस्तों आपको मैं बता देता हूँ कि visarpi lata का जो उदाहरण है आपको क्या क्या है। तो दोस्तों आपके सामने लौकी है, कद्दू है, और दोस्तों इसके बाद है तरबूजा, तरबूज हो गया दोस्तों, और इसके बाद है शकरकंदी आदि, और दोस्तों झींगी, गोंगरा इत्यादि, ये सब सेम, ये सब आप जानते होंगे दोस्तों। यही सब तो है visarpi lata, समझे दोस्तों। और हाँ दोस्तों, अभी परिभाषा हम लिखेंगे दोस्तों, उससे पहले एक और बातें हैं जो आपको जानना जरूरी है।
दोस्तों आपके सामने जो है सो कि ये दिख रहा है दोस्तों, इसके इसमें भी आरोही लता क्या होता है दोस्तों, जब कोई कमजोर तने वाला पौधा, कमजोर तना वाला दोस्तों समझ लीजिए कि कमजोर तना जैसे जैसे नहीं था लौका उका, तो वो भी कमजोर तना ही वाला है। तो दोस्तों जब कमजोर तने वाला पौधा किसी सहारे पर चढ़ जाता है तो इसे हम आरोही लता कहते हैं। कहने का मतलब है दोस्तों, जब कोई कमजोर तना, जैसे मान लेते हैं दोस्तों कद्दू, तो कद्दू जो है किसी सहारे पर किसी चीज, मतलब जैसे हमको चढ़ाना है किसी घोरान, समझ रहे हैं, घोरान, घरेलू भाषा में बात करा जाए तो घोरान समझ रहे हैं दोस्तों, यानी दोस्तों खाड़ी होता है जहाँ पे जहाँ लकड़ियों के गाड़ा जाता है तो वहाँ दोस्तों चढ़ाया जाता है। तो जब कोई कमज़ोर तने वाला जो पौधा होता है उसको सहारे पर चढ़ा जाता है, चढ़ाया जाता है, तो वो आपको कहलाता है आरोही लता। समझे दोस्तों? यानी दोस्तों हम ये कह सकते हैं कि कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो कि मतलब ढांचे की सहायता से मतलब चढ़ जाते हैं, पकड़कर वो क्या करते हैं, चढ़ जाते हैं, तो वो हो गया आपको क्या, आरोही लता। आपको क्लियर समझ में आया कि आरोही लता जो होते हैं वह क्या होता है, समझ में आया या नहीं आया? यानी कमजोर तना वाला पौधा अगर आपको किसी चीज़ पर चढ़ जाए तो समझ लीजिए कि वह जो हो गया आपको क्या, वही तो हो गया आपको क्या, आरोही लता। और दोस्तों अगर जो पौधा आपको नहीं चढ़ेंगे तो आप समझ लीजिए कि वह जो है क्या है, मान लीजिए वही क्या है, एक visarpi lata. समझे दोस्तों? तो चलिए आज के इस लेक्चर में इतना ही। और हाँ दोस्तों, परिभाषा अगर आप लिखना चाहते हैं तो जल्दी से आप लिख लीजिए, हम थोड़ी सी टाइपिंग करके लिख दे रहे हैं, थोड़ी सी टाइपिंग करने में थोड़ी सी दिक्कत होगी लेकिन कोई बात नहीं है, थोड़ी सी टाइपिंग करके लिख दे रहे हैं और आप थोड़ी सी देखते रहिए, लिख दे रहे हैं। तो चलिए लिख देते हैं। यानी इसका परिभाषा हो जाएगा कि ये, ये सीधे खड़े नहीं हो सकता है पर भूमि, भूमि पर फैल सकता है, उसे visarpi, उसे विसर, visarpi lata कहते हैं, उसे visarpi lata कहते हैं। ये कमजोर कमजोर तन तन वाले होते हैं। तो दोस्तों ये है आपके सामने परिभाषा, आप चाहे तो इसको कॉपी में नोट कर सकते हैं। तो इस तरह से आपके सामने परिभाषा है कि दोस्तों ये सीधे खड़े नहीं हो सकते हैं पर भूमि पर फैल सकते हैं और उसे हम visarpi lata कहते हैं। ये कमज़ोर तने वाले होते हैं। तो क्लियर दोस्तों। और वही दोस्तों कमज़ोर तने वाले किसी चीज़ पर चढ़ जाएंगे दोस्तों तो समझ लीजिए कि वह हो गया दोस्तों aarohi lata. क्लियर दोस्तों। तो aarohi lata और दोस्तों आपको visarpi lata समझ में आ गया होगा कि क्या होता है। तो चलिए फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए यार वीडियो कैसा है लाइक करना और साथ ही साथ बताना वीडियो कैसा है।